Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. अब हमारे पास अगला क्वेश्चन है, ठीक है। इस वीडियो में इससे पहले हमने क्वेश्चन नंबर सिक्स किया था, ठीक है। अब हम क्वेश्चन नंबर सेवन के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें, ठीक है, ये जो क्वेश्चन हम कर रहे हैं ये हमारे शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है, ठीक है। शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है। इससे पहले जितने भी आपके लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन थे वो सभी हमने करा दिए, सभी के बारे में डिस्कस कर लिया। अगर आपने नहीं देखे तो पहले जाके उनको देख लीजिए, उसके बाद अगर आप इनको देखेंगे तो आपको ये सभी अच्छे से समझ में आ जाएंगे, ठीक है। तो चलिए हम बात करते हैं क्वेश्चन के बारे में। कह रहे हैं संकरण के संबंध में किसी भी अणु की संपूर्ण जानकारी दे दीजिए, यानी कि कोई भी मॉलिक्यूल आपको दे रखा होगा, कोई भी उसकी संपूर्ण जानकारी किसके आधार पर, संकरण के संबंध में देनी, यानी कि उस उसके बीच में बॉन्ड एंगल कितना होगा, ठीक है, जो किसी भी एक एटम से अन्य जो एटम लगे होंगे उसके बीच में बॉन्ड एंगल कितना होगा, उसकी ज्योमेट्री क्या होगी, उसकी शेप क्या होगी, ये आपको बताना है, ठीक है। और उसके बीच में संकरण कितना होगा। और कह रहा है किसी भी अणु की संपूर्ण जानकारी का उल्लेख कीजिए, संकरण चा, संकरण चार्ट आरेख भी बनाएं। या तो आपसे ये पूछ सकता है या आपसे ये पूछ सकता है, ठीक है। दोनों कैसे हैं आपके, सेम है, कैसे हैं दोनों आपके एक ही जैसे हैं। ये आ जाए तब भी वही लिखना है, या ये आ जाए तब भी हमें वही लिखना है जो कि पूछा गया है, ठीक है। कह रहा है explain the detail of any molecule, write chart of hybridization, ये आपको बताना है। तो चलिए हम बात करते हैं, मान लो ये आपको कुछ मॉलिक्यूल दे रखे हैं, यहाँ पर आपको कुछ मॉलिक्यूल दे रखे हैं या दे दिए जाएंगे जिनके बारे में आपको सब बताना है। जैसे फर्स्ट कॉलम आपका दे रखा है, कह रहा है केंद्रीय परमाणु के बाह्यतम कोश में इलेक्ट्रॉन युग्मों की संख्या, यानी कि केंद्रीय परमाणु के बाहरी कोश में कुल इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या हो जाएगी, इलेक्ट्रॉनों की आपकी संख्या हो जाएगी। ये आपको ध्यान रखना है, किसमें, बाहरी कोश में, बाहरी कोश कुल इलेक्ट्रॉनों की संख्या। दूसरा अगर हम बात करें, कह रहे हैं अणु की आकृति यानी कि शेप क्या होगी मॉलिक्यूल की। उसके बाद बॉन्ड एंगल, ठीक है, बंध कोण क्या होगा, बॉन्ड एंगल। एग्जाम्पल भी दे रखे हैं आपके, कह रहा है संकरण का प्रकार, यानी कि उसमें जो hybridization होगी उसका कौन सा प्रकार होगा, S P three, S P, S P two, S P three D two, कुछ भी हो सकता है, वो आपको बताना है, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें, कोई भी मॉलिक्यूल आपके पास ऐसा है जिसके बाहरी कोश में दो इलेक्ट्रॉन है, कितने इलेक्ट्रॉन है, दो इलेक्ट्रॉन है किसी एटम के बाहरी कोश में, ठीक है। मान लो ये आपका क्या है, ए मान लो, इसके बाहरी कोश में अगर दो इलेक्ट्रॉन है, कितने इलेक्ट्रॉन है, दो, तो ये दो ही इलेक्ट्रॉन और ग्रहण करके क्या करेगा, ये डबल दो बॉन्ड बना लेगा। कितने बॉन्ड बना लेगा, दो बॉन्ड बना लेगा, दो इलेक्ट्रॉन और ग्रहण करेगा और दो बॉन्ड आपके ये बना लेगा, ठीक है। जब दो बॉन्ड बनते हैं, हमने पहले पढ़ा था दो सिग्मा बॉन्ड या दो बॉन्ड बराबर आपका क्या होता है, एसपी होता है, क्या होता है, एसपी होता है। तो इतना तो हमें पता लग गया कि इसका संकरण कैसा होगा, एस पी होगा, ठीक है। हम बात करें इसकी आकृति की, ठीक है, शेप की, तो शेप कैसी हो जाएगी इसकी, जब ये दो मॉलिक्यूल मतलब दो कोई भी एक एटम दो अन्य परमाणुओं से जुड़ा रहता है, दो अन्य एटम से जुड़ा रहता है, तो उसके बीच में जो बॉन्ड एंगल होता है वो कितना होता है, 180 का। जब बॉन्ड एंगल 180 का होता है तो उसका आकार कैसा हो जाता है, लीनियर हो जाता है। कैसा हो जाता है, लीनियर हो जाता है, यानी कि रेखीय हो जाता है। कैसा होगा, रेखीय होगा, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि किसी भी एटम के बाहरी कोश में अगर आपको दो इलेक्ट्रॉन मिल जाएंगे तो उसका आकार कैसा हो जाएगा, रेखीय हो जाएगा, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल ये आपको दे रखा है, बॉन्ड एंगल कितना हो जाएगा आपका, 180 का हो जाएगा। ये आपका क्या हो जाएगा, केंद्रीय परमाणु, ये इससे लगे अन्य दो परमाणु होंगे, ठीक है। तो दो बॉन्ड यहाँ पर बन जाएंगे और इसके बीच में बॉन्ड एंगल यहाँ पर कितने का आ जाएगा आपका, 180 का आ जाएगा। फॉर एग्जाम्पल की अगर हम बात करें बी ई एक्स टू आपका सी ओ टू हो जाएगा, H E C L two, Z N C L two और एच सी एन। तो यहाँ पर देख लो B E C L two, B E X B E X two, तो बी ई की अगर हम बात करें तो बी ई के बी ई के परमाणु क्रमांक कितना होता है आपका, चार, ठीक है। बाहरी कोश में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, हो जाएंगे वन एस टू। ये पहला कोश है जो कि भरा हुआ है। दूसरा कोश क्या हो जाएगा आपका, टू एस टू, ये आपका दूसरा कोश है, ठीक है। टू एस टू के बाद क्या आता है, टू पी। तो ये देखो दूसरा कोश पूरा भरा हुआ नहीं है, बाहरी कोश में कितने इलेक्ट्रॉन है, केवल दो इलेक्ट्रॉन है। तो इसको अगर दो इलेक्ट्रॉन और मिल जाएंगे तो ये क्या कर लेगा, बॉन्ड बना लेगा, ठीक है। क्या बना लेगा, दो बॉन्ड बना लेगा। तो यहीं पर देखो बी के बी से क्या लगा हुआ है, बी से आपका क्या लगा हुआ है, एक एक्स लगा हुआ है और दूसरा भी क्या लगा हुआ है, एक्स लगा हुआ है। बीच में बॉन्ड एंगल कितना हो जाएगा, 180 का। तो इसकी संकरण की बात करें तो क्या हो जाएगा इसका संकरण एस पी। तो सभी में इनमें कौन सा संकरण मिलेगा आपको, एस पी संकरण मिलेगा, ठीक है। ये आप जितने एग्जाम्पल दे रखे हैं, ठीक है, B X two, C O two, H G C L two और जेड एन सी एल two और एच सी एन, तो सब में आपको संकरण क्या मिल जाएगा, एस पी संकरण मिल जाएगा, ठीक है। सेम बॉन्ड एंगल होगा आपका, सेम आकार होगा और सेम ही आपका। नेक्स्ट, अगर तीन इलेक्ट्रॉन है, कितने इलेक्ट्रॉन है बाहरी कोश में, अगर आपके तीन इलेक्ट्रॉन है तो क्या हो जाएगा, जब तीन इलेक्ट्रॉन है, मान लो ये ए है हमारा, ठीक, इसके पास तीन इलेक्ट्रॉन है, तो ये तीन और इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके क्या कर लेगा, तीन बॉन्ड बना लेगा। कितने बॉन्ड बना लेगा, तीन बॉन्ड बना लेगा, ठीक है। तो इसकी जब तीन बॉन्ड हैं, तीन इलेक्ट्रॉन है इसके बाहरी कोश में, एक इलेक्ट्रॉन, दूसरा और तीसरा, तो ये तीन बॉन्ड बनाने के लिए मतलब तत्पर है, तीन बॉन्ड ये बना लेगा, ठीक है, एक एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके। तो इसकी आकृति क्या हो जाएगी, समतल त्रिभुजीय। कैसी हो जाएगी, समतल, और ये आपका क्या दिखाई दे रहा है, त्रिभुज की तरह, तो क्या हो जाएगी, ट्रायगोनल प्लेनर, ठीक है। आकृति कैसी हो जाएगी, ट्रायगोनल प्लेनर प्लेनर। इसके बीच में एंगल कितने का हो जाएगा, ये तीनों एंगल आपके कितने के हो जाएंगे, 120 के। कितने हो जाएंगे, 120 डिग्री के हो जाएंगे, ठीक है। एग्जाम्पल की अगर हम बात करें B X three, A L C L three और बी एच थ्री, तो ये सभी क्या है आपके एग्जाम्पल है, ठीक है। बी एच थ्री की बात कर लो, ठीक, इस तरह से।
तो बीच में ये एंगल कितना हो जाएगा, वन ट्वेंटी का। अब जहाँ तीन बॉन्ड होते हैं, जब तीन बॉन्ड होते हैं तो क्या होता है, एस पी टू हो जाता है। क्या होता है आपका, एस पी टू, थ्री बॉन्ड बराबर एस पी टू। तो हम कह सकते हैं कि इसका संकरण कितना होगा, एस पी टू संकरण होगा। जब आपके बाहरी कोश में किसी एटम के चार इलेक्ट्रॉन हो, कितने इलेक्ट्रॉन हो, चार इलेक्ट्रॉन हो, ठीक है। मान लो ये ए है, एक दो तीन चार, ठीक, ये चार इलेक्ट्रॉन है इसके बाहरी कोश में, तो क्या होगा, तो उसकी जो आकृति होगी, आकार होगा, वो कैसा हो जाएगा, चतुष्फलकी हो जाएगा। कैसा हो जाएगा, चतुष्फलकी, यानी कि टेट्राहेड्रल हो जाएगा, ठीक है। मान लो ये क्या है आपका कोई एटम जिसके बाहरी कोश में आपको कितने इलेक्ट्रॉन मिल रहे हैं, चार इलेक्ट्रॉन यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। तो ये चार इलेक्ट्रॉन और साझा करके क्या करेगा, चार बॉन्ड बना लेगा। जब चार बॉन्ड बना लेता तो वहाँ पर संकरण हमारा क्या मिल जाता है आपको, एस पी थ्री मिल जाता है। क्या मिल जाता है, एस पी थ्री मिल जाएगा, ठीक है। तो इसकी आकृति ये क्या हो गई आपकी, कुछ इस तरह से हो जाएगी, ठीक है। चतुष्फलकी कैसा हो जाएगा, चतुष्फलकी हो जाएगा आपका, ठीक है, टेट्राहेड्रल। इसके बीच में जो एंगल होगा ये, वो कितना हो जाएगा आपका, एक सौ नौ, एक सौ नौ डिग्री और अट्ठाईस मिनट का एंगल हो जाएगा, ठीक है। ये दे रखा है। एग्जाम्पल की अगर हम बात करें, जैसे C H four, C X four, ठीक है, जहाँ पर एक्स आपका क्या है, कोई भी हेलोजन हो सकता है, ऐसा ही X four, S N C L four और एन एच फोर प्लस, ठीक है। ये सभी आपका क्या शो करेंगे, इनमें सब में वन जीरो नाइन और अट्ठाईस मिनट का आपका बॉन्ड एंगल मिल जाएगा और आकृति कैसी हो जाएगी इनकी सबकी, चतुष्फलकी हो जाएगी। और संकरण क्या हो जाएगा इनमें सब में, एस पी थ्री का संकरण इनमें सब में आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आपको किसी मॉलिक्यूल के बारे में संकरण से संबंधित सभी जानकारी जो है देनी है। जब किसी एटम के बाहरी कोश में पांच इलेक्ट्रॉन हो, कितने इलेक्ट्रॉन हो, पांच इलेक्ट्रॉन हो, तो वह पांच अन्य इलेक्ट्रॉनों के साथ साझा करके क्या कर लेगा, पांच बॉन्ड बना लेगा। कितने बॉन्ड बना लेगा, पांच बॉन्ड ये जो है आपके बना लेगा, ठीक है, कुछ इस तरह से। तो पांच बॉन्ड बना लेगा तो क्या हो जाएगा, त्रिभुजीय द्वि पिरामिड। कैसी हो जाएगी, त्रिभुजीय द्वि पिरामिड, यानी कि ट्राइगोनल बाय पिरामिड, ठीक है। क्या हो जाएगी, ट्राइगोनल बाय पिरामिड, जैसे अभी हमने ऊपर देखा था। तो यहाँ पर अगर हम बात करें, ये आपका क्या है, कोई परमाणु है जिसके बाहरी कोश में कितने इलेक्ट्रॉन थे, पांच इलेक्ट्रॉन थे, ठीक। तो ये होगा पाँच, एक दो तीन चार पाँच, तो एक तो आपका ये त्रिभुज बन जाएगा, ठीक, क्या बन जाएगा, एक आपका ये त्रिभुज बन जाएगा। और दो जो ऊपर, एक बिल्कुल ऊपर होगा, एक बिल्कुल नीचे होगा, तो ये क्या करेंगे, पिरामिड बनाएंगे इस तरह से, ठीक है। क्या कर लेंगे, ये ये पिरामिड बना लेंगे, ठीक है, इस तरह से। और नीचे वाला भी इसी तरह से क्या कर लेगा, पिरामिड बना लेगा इनसे। तो इस दो पिरामिड बन जाएंगे, तभी क्या कहते हैं इसको, बाय पिरामिड। क्या कहते हैं, बाय पिरामिड। बॉन्ड एंगल की अगर हम बात करें तो बॉन्ड एंगल कितना हो जाएगा, आ, मतलब नाइन्टी और वन ट्वेंटी। तो नाइन्टी आपका कहाँ पर होगा, ये आपका एटम है, ये यहाँ पर तो आपका कितना हो जाएगा, वन ट्वेंटी हो जाएगा। यहाँ पर कितना होगा आपका, वन ट्वेंटी हो जाएगा, ठीक है, इस तरह से। और जो ऊपर वाला लगा है उसका इनके सापेक्ष यहाँ पर, उसका इनके सापेक्ष कितना हो जाएगा, नाइन्टी का हो जाएगा, ठीक है। ऊपर वाले का इनके सापेक्ष कितने कितने का हो जाएगा, नाइन्टी का हो जाएगा। तो दो बॉन्ड एंगल इसमें देखने को मिल जाएंगे आपको, एक नाइन्टी का मिल जाएगा, दूसरा कितना होगा, वन ट्वेंटी का होगा, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो पी एक्स फाइव, जहाँ एक्स क्या हो सकता है आपका, क्लोरीन हो सकता है, ब्रोमीन हो सकता है, ठीक है, ब्रोमीन और आयोडीन कुछ भी हो सकता है, S N C L S B और सी एल फाइव। तो इनका जो संकरण होता है वो क्या रहता है, एस पी थ्री डी रहता है। क्या रहता है, एस पी थ्री। जब पांच बॉन्ड बनाता है कोई भी एटम तो उसका बॉन्ड एंगल संकरण एस पी थ्री डी आपको देखने को मिल जाता है, ठीक। नेक्स्ट हमारे पास सिक्स, जब किसी परमाणु के बाहरी कोश में आपको छः इलेक्ट्रॉन देखने को मिल जाए, जब छः इलेक्ट्रॉन देखने को मिलेंगे तो वह छः अन्य इलेक्ट्रॉनों के साथ में साझा करके कितने बॉन्ड बना लेगा, छः बॉन्ड बना लेगा, ठीक है। जब छः बॉन्ड बना लेगा तो छः बॉन्ड पे क्या होता है, S P three D two आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो इसकी आकृति कैसी हो जाएगी आपकी, अष्टफलकीय, ठीक है। तो ये आपको दिखाई दे रहा है कुछ इस तरह से, ये दो तीन चार, एक ऊपर और एक बिल्कुल इसके नीचे, तो कितने हो गए, छः हो गए, ठीक है। जहाँ पर हम कितने कितनी हमें फलकें देखने को मिलती है, छः, इसलिए हम क्या कहते हैं इसको, अष्टफलक कहते हैं, ठीक है, ऑक्टाहेड्रल कहते हैं। इसके बीच में अगर बॉन्ड एंगल की बात करें तो कितने हैं, एक दो तीन चार, तो यहाँ पर ये कितने के हो जाएंगे, नाइन्टी के, और ये ऊपर वाला भी इसके सापेक्ष में कितने का हो जाएगा, नाइन्टी का हो जाएगा, ठीक है। तो बॉन्ड एंगल आपको कितने के मिलेंगे, नाइन्टी के बॉन्ड एंगल मिलेंगे। फॉर एग्जाम्पल अगर हम अगर हम बात करें तो S F six, S E F six और P F six minus, S I F six two minus, और संकरण आपका क्या हो जाएगा, S P three D two, S P three D two. जब छः बॉन्ड आपको देखने को मिलते हैं तो संकरण क्या हो जाता है आपका, एस पी थ्री और डी टू हो जाएगा, ठीक है। इससे पहले हमने संकरण वाले क्वेश्चन की ही बात की थी, ये वो जब आप देखोगे तो ये आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा कि S P three D D two और S P three D, S P three, S P three, S P ये क्या होता है और किस तरह से इसका निर्माण होता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो कह रहा है जब उसके बाहरी कोश में कितने इलेक्ट्रॉन हो, आपको सात इलेक्ट्रॉन देखने को मिल जाए, तो जब सात इलेक्ट्रॉन देखने को मिल जाएंगे तो वह सात अन्य परमाणुओं के साथ भी साझा करके कितने बॉन्ड बना लेगा, सात बॉन्ड बना लेगा। यहाँ पर देखो कोई ये आपका केंद्रीय परमाणु दे रखा है, इससे लगे हुए मान लो ये सात एटम, दो तीन चार पाँच छः और एक ये सात है, ठीक है। कितने हैं, सात एटम, मान लो ये सात बॉन्ड बना सकता है। जब ये सात बॉन्ड बनाता है कोई भी एटम तो क्या हो जाता है, उसकी जो संकरण होता है वो क्या हो जाता है, एस पी थ्री डी थ्री हो जाता है, ठीक है। तो इसकी अगर हम बात करें तो ये आपको इस तरह से कुछ दिखाई दे रहा है पंचभुज की तरह यहाँ पर, तो ये कैसा हो जाएगा, पंचभुज। ये कैसा हो जाएगा, पांच भुजाएं, एक दो तीन चार पांच भुजाएं, और ऊपर से क्या बना रहा है, दो पिरामिड, एक पिरामिड यहाँ से बना लेगा ये इस तरह से, और एक पिरामिड ये नीचे से बना लेगा, ठीक है, इस तरह से। तो क्या हो जाएगा, पंचभुजीय दो पिरामिड, यानी कि पेंटागोनल बाई पिरामिड, इसकी क्या हो जाएगी, आकृति हो जाएगी। नेक्स्ट अगर हम बात करें बॉन्ड एंगल की, तो बॉन्ड एंगल आपको कितने का देखने को मिलेगा यहाँ पर, बॉन्ड एंगल आपको बहत्तर डिग्री का और 90 डिग्री का देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर 90 डिग्री की अगर हम बात करें तो 90 डिग्री का आपका बिल्कुल जो ऊपर है एक प्लेन के और एक प्लेन के नीचे, इन दोनों के बीच में बनेगा आपका 90 का, ठीक है। कितने का बनेगा, 90 का। बाकी ये जो पांच दिखाई दे रहे हैं आपको, एक दो तीन चार पाँच, इनके बीच में आपका बॉन्ड एंगल कितने का बनेगा, 72 का। कितने का बनेगा, 72 डिग्री का बनेगा, ठीक है। तो इसमें आपको दो बॉन्ड एंगल 90 के मिलेंगे और एक दो दो तीन चार पाँच, पाँच आपको कितने के मिल जाएंगे, 72 के मिल जाएंगे, ठीक है। एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो I F seven क्या हो जाएगा आपका, I F seven यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, और इसका संकरण क्या हो जाएगा आपका, S P three D three हो जाएगा, ठीक है। तो संकरण सबसे पहले आपको संकरण पढ़ना, उसके बाद ये आपको पढ़ना है, ठीक है। तो इससे पहले वाला वीडियो जरूर देखें, जब ये आपको ये समझ में आएगा संकरण क्या होता है। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। और अच्छे से पढ़ते रहिए, तैयारी करते रहिए, बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में नए उत्साह के साथ। Thank you.